दिल मेरे तू दीवाना है, पागल है मैंने माना है, पल पल आहें भरता है, कहने से क्यों डरता है। दिल मेरे तू दीवाना।
वाह वाह वाह, क्या गाया है। पुराने मैले कपड़े, बिखरे हुए बाल, लंबी दाढ़ी और दिखने में बिल्कुल मजदूर। Kumar Sanu की आवाज में हूबहू गाने वाले शख्स का वीडियो इस वक्त पूरे देश में घूम रहा है। लोग कह रहे हैं कि ऐसी प्रतिभा सिर्फ गरीबों के घर में पैदा होती है। कोई इस आदमी पर तरस खा रहा है तो कोई Bollywood से इसे मौका देने की फरियाद लगा रहा है। लेकिन जब आप इस आदमी की सच्चाई सुनेंगे तो यकीन मानिए, गरीब दिखने वाले हर इंसान से आपका विश्वास उठ जाएगा। इन जनाब का नाम है Rakesh Ranjan. राकेश गाना गाते हैं और सिंगर बनना चाहते हैं। उन्होंने खुद को फेमस करने की कई बार कोशिश की, लेकिन वो हर बार नाकामयाब रहे। लेकिन इस बार राकेश के दिमाग में अलग खुरापात सूझी और उन्होंने इस मजदूर के गेटअप के साथ गाना गाया जो पूरे देश में वायरल हो गया। राकेश की ट्रिक काम कर गई, लेकिन उनकी इस ट्रिक का भांडाफोड़ तब हुआ जब दैनिक भास्कर की टीम को उनकी असलियत पता लगी। दरअसल ये शख्स कोई मजदूर नहीं बल्कि एक करोड़पति इंसान है। बिहार के रोहतास के एक गांव में राकेश अपने परिवार के साथ आलीशान मकान में रहते हैं। इस मकान की कीमत डेढ़ करोड़ रुपए है। राकेश की मां विंध्याचली देवी सरकारी टीचर थीं और अब वो रिटायर हो चुकी हैं। राकेश के पिता अब भी सरकारी स्कूल में टीचर हैं और साथ ही वो प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं और उनके पास डेढ़ लाख रुपए की बाइक है। दैनिक भास्कर के मुताबिक कुछ दिन पहले ही राकेश की शादी हुई है। गांव में उसके पास जमीन और मकान दोनों हैं। राकेश ने बताया कि वो ग्रेजुएट है, लेकिन सारी प्रॉपर्टी उसके माता-पिता के नाम पर है। खुद को एक असफल इंसान बताते हुए राकेश ने दैनिक भास्कर से कहा कि उसने ग्रेजुएट होने के बाद नौकरी ढूंढी लेकिन नहीं मिली। इसके बाद उसने गोलगप्पे की दुकान खोली, वो भी नहीं चली। इसके बाद ईंट भट्टे पर मुंशी का काम करने लगा। इसी ईंट भट्टे से राकेश का गाना गाते हुए वीडियो सामने आया। राकेश यहाँ सिर्फ पंद्रह दिनों से ही काम कर रहा था। आसपास के लोगों का कहना है कि बड़ा सिंगर बनने की चाह में कुछ साल पहले राकेश ने गोलगप्पे बेचते हुए भी गाना गाकर फेमस होने की कोशिश की थी, लेकिन वो तब फेमस नहीं हो पाया। इसके बाद उसने ईंट भट्टे पर गाना गाकर फेमस होने की कोशिश की और इस बार वो कामयाब हो गया। राकेश ने इस तरह से उन लाखों लोगों का दिल तोड़ा है जो इस वाली वीडियो को देखकर उस पर तरस खाने लगे थे। लोगों को सच में लगा था कि ये कोई हालात का मारा मजदूर है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद राकेश की खबर हर तरफ छप गई, लेकिन अब सच बाहर आते ही लोगों का गरीबों से भरोसा उठ जाएगा। लोग अब गरीबों पर विश्वास करना छोड़ देंगे। रातों रात स्टार बनने के चक्कर में राकेश जैसे लोग जनता की भावनाओं से रोज खिलवाड़ कर रहे हैं। फिलहाल राकेश की इस हरकत पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।